जब भी गर्मियां आती हैं, एक सवाल जो ज्यादातर लोगों को परेशान करता है कि गर्मियों में अंडे खाने चाहिए या नहीं। यह सही है कि अंडे प्रकृति में गर्म होते हैं, लेकिन साथ ही यह आवश्यक पोषक तत्वों से भी भरे होते हैं। इसलिए यह जानने के लिए कि क्या आपको गर्मियों में अंडे खाने चाहिए, वीडियो में अंत तक बने रहें। अंडे प्रोटीन, विटामिन और खनिजों के एक समृद्ध स्रोत हैं जो कई स्वास्थ्य लाभ प्रदान करते हैं। अंडे के सबसे महत्वपूर्ण स्वास्थ्य लाभ कुछ इस प्रकार हैं। पहला, हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। अंडे विटामिन डी से भरपूर होते हैं जो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। विटामिन डी कैल्शियम के अवशोषण के लिए एक आवश्यक पोषक तत्व है जो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। यह ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बीमारी को रोकने में भी मदद करते हैं। दूसरा, आंखों के लिए अच्छे हैं। अंडे विटामिन ए से भरपूर होते हैं और हम सब जानते हैं कि विटामिन ए हमारी आंखों के लिए कितना महत्वपूर्ण है। साथ ही अंडे में ल्यूटिन और ज़ियाक्सैंथिन नामक दो आवश्यक एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आंखों को स्वस्थ रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यह मोतियाबिंद को भी रोकते हैं और आंखों की रोशनी में सुधार करते हैं। तीसरा, वजन घटाने में मदद करते हैं। एक बड़े अंडे में लगभग 80 कैलोरी और 6 ग्राम प्रोटीन होते हैं। अपने आहार में अंडे को शामिल करने से आपका पेट लंबे समय तक भरा रहता है। इस प्रकार ओवर ईटिंग से बचाता है और वजन घटाने में मदद करता है। चौथा, दिल के लिए अच्छे हैं। अंडे शरीर में एचडीएल यानी गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाते हैं, जो हृदय रोग और दिल के दौरे के जोखिम को कम करते हैं। पांचवा, बालों और त्वचा के लिए अच्छा है। अंडे biotin, vitamin B, vitamin D, महत्वपूर्ण खनिजों और अमीनो एसिड में समृद्ध हैं, जो बालों और त्वचा को स्वस्थ रखते हैं। अब सबसे महत्वपूर्ण सवाल पर आते हैं, क्या गर्मियों में अंडे खाने चाहिए? यह सही है कि अंडे प्रकृति में गर्म होते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि गर्मियों के दौरान हम उन खाद्य पदार्थों को नहीं खा सकते जो प्रकृति में गर्म होते हैं। यह बात कि गर्मियों में अंडे नहीं खाना चाहिए अभी भी एक मिथक है, क्योंकि इस बात का कोई वैज्ञानिक प्रमाण मौजूद नहीं है। पोषण विशेषज्ञों का कहना है कि गर्मियों के दौरान आप एक दिन में दो से तीन अंडे खा सकते हैं, लेकिन इससे अधिक खाने से पेट की समस्या जैसे अपच और Stomach गैस आपको परेशान कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay healthy and stay blessed. Thank you.